Brought to you by Agilus Diagnostics.
Agilus Diagnostics.
नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Praveen Mishra. आइए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 12 जून 2024 दिन बुधवार, ज्येष्ठ मास चल रहा है, शुक्ल पक्ष है, षष्ठी तिथि रहेगी रात को सात बजकर सोलह मिनट तक, फिर सप्तमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मघा नक्षत्र है, चंद्रमा सिंह राशि में गोचर कर रहे हैं, भगवान सूर्य वृष राशि में विराजमान है। आज विजय मुहूर्त का समय होगा दोपहर दो बजकर इकतालीस मिनट से दोपहर तीन बजकर छत्तीस मिनट तक। राहु काल का समय होगा दोपहर बारह बजकर इक्कीस मिनट से दोपहर दो बजकर छः मिनट तक। दिशा शूल है उत्तर दिशा। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वालों के लिए अपना पराक्रम बढ़ाने का समय है। भाग्य का साथ मिलेगा। कार्यक्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। मैनेजमेंट से जुड़े लोगों को लाभ होगा। मन का तनाव दूर होगा। व्यापार में स्थिति बेहतर होगी। जरूरी टिप, अहंकार से बचें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, किसी गरीब को फल दान करें। वृष राशि, वाणी पर विशेष नियंत्रण रखें। किसी अनजान व्यक्ति पर भरोसा ना करें। करियर में आ रही रुकावटों से परेशान ना हों। जीवन में सुख बढ़ेगा, आपके खर्चे भी बढ़ेंगे। व्यापार में नया निवेश सावधानी से करें। जरूरी टिप, कम बोलें। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। मिथुन राशि, मन की टेंशन दूर होगी। जल्दबाजी में फैसला करने से बचें। धन लाभ का योग है। काम में आ रही बाधाएं दूर होंगी। लोगों से रिश्ते बेहतर करने की कोशिश करें। व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, अनजान लोगों से सावधान रहें। शुभ रंग पीला। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। कर्क राशि, अपने खर्चों को कंट्रोल करें। परिवार वालों को थोड़ा और वक्त दें। सरकारी काम बनेंगे।
आपकी क्रिएटिविटी लाभ कराएगी। जीवन साथी से सुख मिलेगा। जो लोग बिजनेस करते हैं, व्यापार में नुकसान हो सकता है, सावधान रहें। जरूरी टिप, नेगेटिव विचारों से बचें। शुभ रंग सुनहरा। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। सिंह राशि, धन लाभ का योग है। क्रोध की वजह से काम ना बिगड़ने दें। शत्रुओं से सावधान रहें। लंबी दूरी की यात्रा से बचें। सेहत का ध्यान रखें। व्यापार में स्थिति सुधारने के मौके मिलेंगे। जरूरी टिप, धैर्य रखें। शुभ रंग मरून। उपाय, कन्याओं को फल दान करें। कन्या राशि, आपकी नेतृत्व क्षमता और बढ़ेगी। उन्नति के अवसर मिलेंगे। रोगों से छुटकारा प्राप्त होगा। अधूरे काम पूरे होंगे। प्रॉपर्टी से संबंधित फैसला आज ना करें। व्यापार को आगे बढ़ाने का समय है। जरूरी टिप, अहंकार से बचें। शुभ रंग हरा। उपाय, किसी गरीब को हरे फल दान करें। अब वक्त है आपके सवाल का। हमें सवाल मिला है कपिल आहूजा का। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 8 नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे। जन्म का समय रात को आठ बजकर पच्चीस मिनट। जन्म स्थान इनका दिल्ली का है। इनका सवाल यह है कि इनकी मैरिज कब होगी। कपिल आहूजा जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर कुंडली तैयार है। आपकी मिथुन लग्न की कुंडली है और आपकी मिथुन राशि है। आपका जन्म पुनर्वसु नक्षत्र के प्रथम चरण में हुआ है। इस समय आपकी शनि की महादशा चल रही है, जो जुलाई 2011 से शुरू हुई है और जुलाई 2030 तक चलेगी। और शनि की महादशा में मंगल की अंतर्दशा जनवरी 2024 से फरवरी 2025 तक चलेगी। आपकी कुंडली के हिसाब से मैरिज का योग बनना शुरू होगा अक्टूबर 2025 से। अक्टूबर 2025 से नवंबर 2027 के बीच में मैरिज का योग है। इस दौरान आपकी शादी हो जाएगी। उपाय क्या करना है? पहला उपाय, नियमित रूप से भगवान शिव का पूजन करें। भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के जल चढ़ाएं, भगवान शिव को घी का दीपक जलाएं, भगवान शिव की आरती करें और नमः शिवाय मंत्र का 11 माला जाप करें। ये उपाय नियमित रूप से करना शुरू करिए। भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपका अच्छा विवाह हो जाएगा। दूसरा उपाय, हर बृहस्पतिवार के दिन कम से कम 11 गरीबों को पीले रंग की मिठाई या पीले रंग का फल भगवान विष्णु को भोग लगा करके प्रसाद के रूप में बांटें।
उपाय करना शुरू करिए जो आपको बताए, अवश्य लाभ होगा, जल्दी शादी हो जाएगी। तो यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल और सवाल कमेंट बॉक्स में लिखें, हम वहां से उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। तुला राशि, भाग्य का साथ मिलेगा। गाड़ी चलाते समय सावधान रहें। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। धन लाभ के लिए प्रयास तेज करना होगा। रुके हुए काम पूरे होंगे। व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। वृश्चिक राशि, हर काम सोच समझकर करना होगा। आज अपने खान पान को बिगड़ने ना दें। जल्दबाजी में फैसला करने से बचें। कहीं दूर से अच्छी खबर मिलेगी। किसी से बहस हो सकती है, सावधान रहें। व्यापार में हानि हो सकती है, बहुत सावधान रहें। जरूरी टिप, नेगेटिव विचारों से बचें। शुभ रंग हल्का पीला। उपाय, बच्चों को फल दान करें। धनु राशि, मेहनत का अच्छा फल प्राप्त होगा। समय आज आपके पक्ष में रहेगा। कार्यक्षेत्र में सफलता मिलेगी। जीवन साथी से सहयोग प्राप्त होगा। प्रॉपर्टी में निवेश का योग है। व्यापार में स्थिति बेहतर होगी। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग केसरिया। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। मकर राशि, किसी से मतभेद हो सकता है। धन के उधार लेन देन से बचें। शत्रुओं से सावधान रहें। संतान से सुख मिलेगा। सेहत पर ध्यान देना होगा। व्यापार में नुकसान हो सकता है, सावधान रहें। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग भूरा। उपाय, किसी गरीब को फल दान करें। कुंभ राशि, योजना बनाकर काम करने का दिन है। अपने समय का अच्छे तरीके से उपयोग करें। गैर जरूरी चीजों पर खर्च बढ़ेगा। लंबी दूरी की यात्रा से बचें। अधिकारियों के सहयोग से काम बनेंगे। व्यापार से जुड़े कार्य बनेंगे। जरूरी टिप, ईगो से बचें।
शुभ रंग बादामी। उपाय, कन्याओं को कॉपी पेन दान करें। मीन राशि, प्रॉपर्टी से संबंधित काम बनेंगे। आज जो अवसर मिलेंगे उनका लाभ अवश्य उठाएं। रिश्तेदारों से बातचीत धैर्य से करें। शत्रुओं को लेकर लापरवाह ना हो। अपनी सेहत का ध्यान रखें। जो लोग बिजनेस करते हैं मीन राशि वाले, व्यापार में लाभ का योग बन रहा है। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, पक्षियों को रोटी खिलाएं। राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। जिन लोगों का आज जन्मदिन है उन्हें जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। आपका आने वाला समय शुभ हो। नमस्कार।